गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स आज हम चैप्टर 10 ग्रेट पर्सनालिटीस अप इंडिया का नंबर डी और नंबर ए डिसकसन करेंगे इंडिया के ग्रेट पर्सनालिटीस हैं उनमें से कोई एक वान नंबर आई लॉट पीस अंड टूथ यह जो थे उनको सांती बहुत अच्छा लगता था यह कौन थे मात्मा गांधी टू नंबर आई वांटेट स्वराज पर इंडिया एंड वा सेंट प्रिजन मैनी ताइम्स यह कौन थे देखो हमारे इंडिया के लिए स्वराज चाहते थे और बहुत दिनों के लिए जेल भी गए थे तो यह कौन थे बालगांगाधर तिलक 3. I laid the foundation of India's freedom struggle हमारे freedom struggle का foundation यह laid करे थे यह कौन थे यह भी थे बालगांगाधर तिलक 4. I fought bravely against the Mughals यह कौन थे Mughals के सामने पूरा डटकर लड़ाए कर रहे थे यह थे गुरुगोविंद सिंग E. Answer the following questions देखो 1. Write about Sivaji Sivaji की बारे में हमको कुछ लिखना है Sivaji lived from 1630 to 1680 He watch a great Maratha king 2. Why is Maharana Pratap considered a great hero of India? Maharana Pratap को इंडिया का great hero क्यों कहा जाता है तो देखो Maharana Pratap faced many difficulties but never lost courage and never bored before Akbar Akbar के सामने वो कभी भी अपना सर नहीं जुकाए थी इसलिए उनको इंडिया का great hero भी कहा जाता है 3. What do you know about Balgangadhar Tilak? Balgangadhar Tilak के बारे में हम क्या जानते है Balgangadhar Tilak was a great freedom fighter and wanted Swarajpur India He laid the foundation of India's freedom struggle 4. Why was Gandhiji called the Mahatma? Gandhiji को Mahatma क्यों कहा जाता है? Gandhiji respected all religions and loved peace and truth and he also helped India gain freedom So he called the Mahatma. Mahatma Gandhi जो थे हमारे इंडिया के सारे religion, सारे लोगों को प्यार करते थे उनको peace और सांती उनको बहुत अशे लगता था वो आइंसा के मार्क पर हमेशा चलते थे और हमारे इंडिया को freedom दिलाने के लिए वो बहुत लड़ाई करे थे इसलिए उनको मातमा भी कहा जाता है ठीक है तो यह दी और इनमर आपका होम वाग है झाल आपका होमेशा झाल आपका है